1 जनवरी, नए साल का पहला दिन। चुपचाप यहाँ जला दें एक दीपक, पूरी साल जमकर बरसेगा पैसा। माँ लक्ष्मी को आना ही पड़ेगा आपके द्वार। ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, नया साल नई उमंग और नए जोश के साथ आने के लिए तैयार है। नए साल में नई उम्मीदें और नए संकल्प जन्म लेते हैं। हम सभी चाहते हैं कि नया साल हमारे और हमारे परिवार के लिए सुख समृद्धि और खुशहाली लेकर आए। नए साल में हमारे जीवन से सभी धन संबंधी समस्याएं दूर हो जाएं। हमारे घर में धन धान्य के भंडार भर जाएं। अगर आप भी ऐसा चाहते हैं तो नए साल के पहले दिन घर में इस जगह जलाएं दीपक। धन की देवी माँ लक्ष्मी को आना ही पड़ेगा आपके द्वार। पूरी साल जमकर बरसेगा पैसा। दोस्तों, जिस तरह सुबह की अच्छी शुरुआत से पूरा दिन अच्छा रहता है, ठीक उसी तरह साल का पहला दिन शुभ हो तो पूरा साल अच्छा हो सकता है। नए साल का पहला दिन बहुत ही महत्व रखता है। साल के पहले दिन 1 जनवरी को शुभ बनाने के लिए अधिकतर लोग मंदिर जाते हैं और पूजा पाठ करते हैं। नए साल के पहले दिन सबसे पहले भगवान श्री गणेश का पूजन किया जाता है। भगवान श्री गणेश प्रथम पूजनीय है। माना जाता है किसी भी कार्य की शुरुआत करने से पहले अगर भगवान श्री गणेश का पूजन या स्मरण किया जाए तो वह कार्य निर्विघ्न पूरा हो जाता है। इसी तरह साल की शुभ शुरुआत करने के लिए भगवान श्री गणेश का सबसे पहले पूजन किया जाता है। भगवान श्री गणेश का पूजन करने के पश्चात नए साल में धन संबंधी समस्याओं को दूर करने के लिए और माँ लक्ष्मी का आपके घर आगमन हो, इसलिए आपको नए साल के पहले दिन माँ लक्ष्मी का पूजन भी अवश्य ही करना चाहिए। इस बार का नया साल तो और भी ज्यादा खास है, क्योंकि इस बार 1 जनवरी पर स्वास्थ्य सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग का निर्माण हो रहा है। ज्योतिष के अनुसार यह योग माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए बहुत ही शुभ और मंगलकारी माने जाते हैं। इन योग में जो भी पूजन या उपाय किए जाते हैं वह जल्द ही सिद्ध हो जाते हैं। दोस्तों, इस योग में माँ लक्ष्मी का पूजन करने से माँ लक्ष्मी अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाती हैं। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि पूरी साल आप पर माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहे और आपके घर में माँ लक्ष्मी जी का वास हो, तो आप नए साल के पहले दिन माँ लक्ष्मी जी का पूजन अवश्य ही करें। माँ लक्ष्मी जी का पूजन करने के लिए स्नान आदि कर स्वच्छ लाल या गुलाबी रंग के वस्त्र धारण करें।
लाल और गुलाबी रंग के वस्त्र सुख समृद्धि और सौभाग्य के प्रतीक होते हैं और यह रंग माँ लक्ष्मी जी को भी अति प्रिय है। ध्यान रखें, आज के दिन भूल कर भी काले, नीले या कत्थई रंग के वस्त्र ना पहने। स्नान करने के पश्चात आप अपने मंदिर में एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और एक सुगंधित धूपबत्ती अवश्य ही जलाएं। दोस्तों, कहा जाता है कि पूजन के दौरान जितनी सुगंध वातावरण में होती है, उतना ही जीवन भी खुशियों से महक उठता है। इसलिए पूजन के दौरान सुगंधित धूपबत्ती अवश्य ही जलाएं। भगवान जी को किसी फल मिष्ठान का भोग लगाएं। सबसे पहले प्रथम पूजनीय भगवान श्री गणेश का पूजन करें, फिर भगवान श्री हरि विष्णु और धन की देवी माँ लक्ष्मी का पूजन करें। दोस्तों, माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए माँ लक्ष्मी जी को लाल रंग के पुष्प अर्पित करें। दोस्तों, धन की देवी माँ लक्ष्मी को कमल का फूल अत्यंत प्रिय होता है। इस पुष्प से माँ लक्ष्मी का पूजन करने से माँ लक्ष्मी धन संपदा का आशीर्वाद देते हैं। इसलिए हो सके तो आज के दिन आप माँ लक्ष्मी जी को कमल का पुष्प अर्पित करें। दोस्तों, माँ लक्ष्मी जी को सफेद रंग के मिष्ठान अति प्रिय हैं। माँ लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त करने के लिए माँ लक्ष्मी जी को सफेद रंग के मिष्ठान या मखाने की खीर का भोग लगाया जाता है। दोस्तों, नए साल के पहले दिन माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए नए साल की संध्या काल के समय पूजन के समय आप माँ लक्ष्मी जी के सामने एक विशेष तरह का दीपक जलाएं। यह दीपक जलाने के लिए आप पहले एक खाली दीपक लें। इस दीपक में आप शुद्ध घी भरें। शुद्ध घी की सुगंध माँ लक्ष्मी को अति प्रिय है। अब इस दीपक में आप रुई की बाती के स्थान पर लाल रंग के धागे की बाती लगाएं। इसके लिए आप लाल रंग के कलावा या मौली का इस्तेमाल कर सकते हैं। लाल रंग की बाती लगाने के पश्चात अब आप इस दीपक के घी में थोड़ी सी केसर डाल दें। अगर केसर ना हो तो आप इस घी में थोड़ा सा कुमकुम मिला दें। अब माँ लक्ष्मी जी के सामने आप थोड़े से साबुत चावलों का ढेर रखें। इस ढेर के ऊपर आप दीपक रखें। दोस्तों, ध्यान रखें, आपको दीपक को सीधी जमीन पर नहीं रखना है। दीपक को या तो आप चावल के ढेर पर रखें या फिर एक लाल रंग का कपड़ा बिछाकर उसके ऊपर आप इस दीपक को रखें। सीधे जमीन पर रखा गया दीपक अपूर्ण माना जाता है। दीपक रखने के पश्चात अब आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो दीपक की बाती है वह ईशान कोण की तरफ होनी चाहिए। ईशान कोण यानी कि पूर्व और उत्तर दिशा के बीच में। ईशान कोण माँ लक्ष्मी जी की दिशा मानी जाती है। माँ लक्ष्मी जी का ईशान कोण में वास होता है।
इसलिए आपको दीपक इस तरह रखना है कि दीपक की बाती ईशान कोण की तरफ हो। अब आप इस दीपक को जलाएं। दीपक जलाने के पश्चात आप भगवान श्री गणेश को प्रणाम करें और माँ लक्ष्मी जी को प्रणाम करें। फिर धन की देवी माँ लक्ष्मी जी के इस मंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र इस प्रकार है: ओम महालक्ष्मी नमः, ओम महालक्ष्मी नमः। दोस्तों, अगर आपके यहाँ कमल गट्टे की माला हो तो आप इस मंत्र का जाप कमल गट्टे की माला पर करें। कमल गट्टा माँ लक्ष्मी जी को अति प्रिय है। कमल गट्टे की माला पर इस मंत्र का जाप करने से माँ लक्ष्मी जी अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाती हैं। मंत्र का जाप करने के पश्चात आप भगवान श्री गणेश की आरती करें, फिर माँ लक्ष्मी जी की आरती करें। पूजन से पहले आप माँ लक्ष्मी जी को किसी फल मिष्ठान का भोग अवश्य ही लगाएं। फल मिष्ठान ना हो तो आप शक्कर का ही भोग लगाएं और माँ लक्ष्मी जी को लाल रंग के कुमकुम से तिलक करें। मंत्र का जाप करने के पश्चात अब आप भगवान श्री गणेश, भगवान श्री हरि विष्णु, माँ लक्ष्मी जी को प्रणाम करें और अपने नए साल को सुखमय बनाने की प्रार्थना करें। माँ लक्ष्मी जी को अपने घर आने के लिए आमंत्रित करें। अपने घर स्थिर वास करने की माँ लक्ष्मी जी से प्रार्थना करें और आपकी धन संबंधी जो भी समस्या है वह माँ लक्ष्मी जी के समक्ष रखें और अपनी सभी समस्याओं को दूर करने की प्रार्थना करें। दोस्तों, आपको इस बात का ध्यान रखना है कि यह दीपक प्रदोष काल खत्म होने तक जलता रहना चाहिए, यानी कि संध्या काल के पश्चात 45 मिनट तक यह दीपक जलता रहना चाहिए। पूजन के पश्चात आप अपने मस्तक पर भी कुमकुम से तिलक करें और आपने मैया को जो भोग लगाया है उसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। और अगले दिन सुबह होने के बाद दीपक के नीचे आपने जो चावल रखे हैं उन्हें पक्षियों को डाल दें। दोस्तों, शास्त्रों में माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने का ये बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताया गया है। इस उपाय को करने से माँ लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त होती है। घर में माँ लक्ष्मी जी का वास होता है और घर में धन धान्य के भंडार भर जाते हैं। दोस्तों, इस उपाय को नए साल के पहले दिन करने से माँ लक्ष्मी जी की कृपा से पूरे साल घर में धन की किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं रहती। घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। दोस्तों, इस उपाय को करने के साथ ही आप कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें।
माँ लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त करने के लिए हमेशा महिलाओं और कन्याओं का सम्मान करें। शास्त्रों में बताया गया है कि जिस घर में महिलाओं का सम्मान नहीं किया जाता, वहाँ माँ लक्ष्मी जी का वास नहीं होता और जहाँ माँ लक्ष्मी जी का वास नहीं होता, वहाँ गरीबी और दरिद्रता का वास होता है। घर में साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें। नए साल से पहले ही अपने घर से सारे कबाड़ा बाहर निकाल दें। घर की उत्तर दिशा ईशान कोण में कोई भी भारी सामान या कबाड़ा इकट्ठा ना करें, क्योंकि यह दिशा माँ लक्ष्मी जी की दिशा होती है और इस दिशा में कबाड़ा या भारी सामान रखने से घर में धन का अभाव बना रहता है। साथ ही माँ लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त करने के लिए मांस मदिरा का सेवन भूलकर भी ना करें। नए साल के पहले दिन इस उपाय को कर इससे लाभ अवश्य ही प्राप्त करें। दोस्तों, आप सभी को ks3 Radhe Krishna Shringar परिवार की तरफ से नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज लाइक करें, हमारे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.